Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नियोजित शिक्षकों की जैसे कि हम उनके बारे में जो भी अपडेट आता है तुरंत उसे कवर करने का प्रयास करते हैं। ठीक उसी उसमें हम आपको पहले भी बताए थे कि नियोजित शिक्षकों को हंड्रेड वन परसेंट उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा। इसके उसमें हमारे जो कुछ नियोजित शिक्षक थे उनके कमेंट भी आए थे, उनको नहीं लग रहा था कि ऐसा हो पाएगा। तो मैं आज उनको एड्रेस करते हुए कहना चाहती हूँ कि अब आप देखिए कि आपकी प्रक्रिया कितना तेज गति से आगे चल रही है और बड़ी खुशी के साथ हम आज इस वीडियो को बना रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि आपका जो पूरा राज्यकर्मी को दर्जा देने वाला है वो नियमावली भी तैयार हो रही है। पद स्थापन को नियोजित शिक्षक देंगे तीन विकल्प, आपको तीन विकल्प देने होंगे। यहाँ पर देखिएगा तीन विकल्प। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिए जाने के बाद उनके पद स्थापन को लेकर तीन विकल्प उनसे मांगे जाएंगे। शिक्षक बताएंगे कि वह किस जिले के स्कूल में पदस्थापन चाहते हैं, यानी आप किस स्कूल, किस जिले के स्कूल में, यानी आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो भी चेंज हो सकता है। इसको लेकर उनसे तीन विकल्प शिक्षा विभाग लेगा। इसके बाद वरीयता सूची के आधार पर इन शिक्षकों का पद स्थापन होगा, यानी कि वरीयता सूची आपकी सीनियरिटी लिस्ट बनेगी, उसके बाद आपका पदस्थापन होगा। मालूम हो कि करीब चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने को लेकर शिक्षा विभाग ने नियमावली तैयार की है। इस नियमावली पर राज्य कैबिनेट की मंजूरी लेने की कवायद चल रही है। कैबिनेट की मंजूरी के बाद यह राज्य में लागू हो जाएगा। इसके बाद नियोजित शिक्षकों की समकक्षता परीक्षा ली जाएगी, यानी कैबिनेट में आपकी मंजूरी होनी है इस चीज़ को लेकर, और जब राज्य में यह लागू हो जाएगा कैबिनेट की मंजूरी के बाद, फिर उसके बाद आपकी सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। जस्ट लाइक ए फॉर्मेलिटी, इस चीज़ के लिए आप परेशान ना हों। और उत्तीर्ण होने वालों को राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित शिक्षकों की तर्ज पर इन्हें भी सारी सुविधाएं और वेतनमान दिए जाएंगे। राज्यकर्मी का दर्जा दिए जाने के बाद इन शिक्षकों को आवश्यकता अनुसार विभिन्न स्कूलों में पदस्थापित किया जाएगा। स्कूलों में विद्यार्थियों की संख्या के आधार पर शिक्षकों का पदस्थापन किया जाएगा, यानी स्कूलों में विद्यार्थी के जो रेशो है, स्टूडेंट और टीचर्स रेशो जो होता है आरटी एक्ट के अनुसार, उसके आधार पर पदस्थापन किया जाएगा। समकक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होने के लिए नियोजित शिक्षकों को अधिकतम तीन मौके दिए जाएंगे। इसके बाद भी असफल रहे शिक्षक को सेवा से हटा दिया जाएगा, यानी आपको समकक्षता जो परीक्षा होगी उसको क्लियर करने के लिए भी तीन विकल्प दिए जाएंगे, और अगर वो तीन विकल्प में भी आप उन्हें क्लियर नहीं कर पाते हैं तो फिर आपकी सेवा हटा दी जाएगी। बिल्कुल क्लियर है।
इसके लिए बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 तैयार की गई है। इसके लिए स्पेशल तैयार की गई है, आप देखना यहाँ पर। इसके लिए बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 तैयार की गई है। राज्यकर्मी का दर्जा मिलने के बाद इन्हें विशिष्ट शिक्षक के नाम से जाना जाएगा। विशिष्ट शब्द को हटाने का सुझाव बड़ी संख्या में शिक्षकों ने दिया है, पर इस शब्द को हटाने की सहमति अभी नहीं मिली है। अभी इस चीज़ पर सहमति नहीं हो पाई है। विभाग ने यह भी फैसला किया है कि जो पूर्व से नियोजित शिक्षक रहे हैं और बीपीएससी परीक्षा में सफल हुए हैं, ये शिक्षक अगर पुरानी जगह पर ही बने हुए हैं, उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए समकक्षता परीक्षा देने की आवश्यकता नहीं होगी। यहाँ पर आप देख लीजिए, बहुत अच्छी चीज़ है जिन्होंने बीपीएससी की परीक्षा क्लियर की थी और चाहते हैं कि जिस स्कूल में वो थे वो उसी स्कूल में बने रहें, तो आपको समकक्षता नहीं, जो परीक्षा है वो नहीं देनी होगी, क्योंकि आपका ऑलरेडी बीपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर हुआ है, तो आप वहीं पर बने रह सकते हैं। मालूम हो कि शिक्षा विभाग ने नियमावली का प्रारूप 11 अक्टूबर को जारी किया था। इस पर सुझाव और आपत्ति की मांग की थी। एक लाख से अधिक शिक्षकों के सुझाव और आपत्तियाँ नियमावली को लेकर विभाग को ईमेल के द्वारा प्राप्त हुए हैं। यानी जो आपत्ति मांगी गई थी, इसका जो नियमावली का है, शिक्षा विभाग से नियमावली का प्रारूप 11 अक्टूबर को जारी हुआ था और इस पर सुझाव और आपत्ति मांगी गई थी। तो एक लाख से अधिक शिक्षकों के सुझाव और आपत्तियाँ नियमावली को लेकर विभाग को ईमेल द्वारा प्राप्त भी हुई हैं। और आपको बता दें, इसमें नियमावली तैयार हो रही है। इसके साथ ही इसकी जितनी भी आज नियोजित शिक्षक को लेकर न्यूज़ आई है, उसका हम बारी बारी से आकलन करेंगे। थोड़ा वीडियो बड़ा हो सकता है, लेकिन प्लीज़ स्किप ना करें, क्योंकि स्किप करने से बहुत इंपॉर्टेंट कोई ऐसी एस्पेक्ट रह जाता है जो फिर पूरी वीडियो को क्लियर नहीं कर पाता। तो सो प्लीज़ थोड़ा धैर्य रखें और शांति से सुनते हुए समझते रहें। यहाँ पर देखना, ये है नई नियमावली कैबिनेट को भेजी गई सक्षमता परीक्षा लेगा बिहार बोर्ड। परीक्षा लेकर नियोजित शिक्षक बनेंगे राज्यकर्मी। स्कूल आवंटन में तीन ऑप्शन दिए जाएँगे। आपको परीक्षा को क्रैक करने के लिए भी तीन ऑप्शन मिलेंगे और जब स्कूल आवंटन होगा तो उसमें भी आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। ये चीज़ आप ध्यान रखना। राज्य के लगभग पौने चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा जल्द मिलेगा। इसके लिए शिक्षा विभाग ने नियमावली तैयार कर लिया है। आप देखना, नियमावली तैयार हो चुकी है। हम आपको अभी यही बता रहे थे क्योंकि हमने सुना था कि नियमावली तैयार हो गई है। यहाँ पर ये देखिएगा, ये लिखा हुआ है कि नियमावली तैयार हो गई है। यहाँ पे लिखा हुआ है नियमावली तैयार कर लिया है। माना जा रहा है कि कैबिनेट की अगली बैठक में नियमावली को मंजूरी मिल जाएगी। अब जैसे ही मंजूरी मिलती है, नियमावली आपकी तैयार हो चुकी है, सारा प्रोसेस आपका चल ही रहा है। तो अब बस कैबिनेट की जो बैठक होगी उसमें आपके इस पूरे नियमावली को मंजूरी मिलने की देर है। जैसे ही मंजूरी मिलने का कुछ भी हमें सोर्स पता चलता है, हम अपनी वीडियो के माध्यम से तुरंत आपको बताएँगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हाँ, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो अपलोड होते ही सीधे आप तक पहुँच सके। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें अच्छा लगता है कि हम आपके भविष्य के लिए कुछ अच्छा कार्य कर रहे हैं। तो एक लाइक सो प्लीज़ ज़रूर करिएगा। अच्छा, आगे हम इस पर बात करते हैं कि बैठक की जब मंजूरी मिलेगी वो तो हम आपको बताएंगे ही। राज्यकर्मी बनने के लिए नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा देनी होगी। परीक्षा पास करने वालों को नए स्कूल आवंटित होंगे, जिन्होंने परीक्षा दी उनको नए स्कूल दिए जाएंगे। स्कूल आवंटन के लिए तीन जिलों का ऑप्शन मिलेगा आपको, जिले भी तीन मिलेंगे। कई बहुत से नियोजित शिक्षक ऐसे हो सकते हैं जो अपने घर से दूर हों, दूसरे जिले में हो, तो आपको ये बेस्ट ऑप्शन है कि आप अपने घर के पास भी इसके माध्यम से जा सकते हैं। साथ ही परीक्षा पास करने के लिए भी तीन मौके दिए जाएंगे। दो चीज़ क्लियर करिएगा आप, आपको सक्षमता परीक्षा को क्लियर करने के तीन मौके मिलेंगे और आपको स्कूल का चयन और जिले का चयन करने वाले जो स्कूल आवंटन होता है उसके लिए भी आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ही, जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ही सक्षमता परीक्षा लेगी, यानी यही आपकी सक्षमता परीक्षा लेंगे। परी, सक्षमता परीक्षा पास करने वाले शिक्षकों का संवर्ग जिला स्तरीय होगा। यह भी प्रावधान किया गया है कि बीपीएससी से सफल हुए वैसे नियोजित शिक्षक जो अपने पुराने स्कूल में ही रहना चाहते हैं उन्हें सक्षमता परीक्षा देने की जरूरत नहीं है। इस न्यूज़पेपर में भी यह बात कही गई है, जिन्होंने बीपीएससी का टेस्ट क्लियर किया है, जिन नियोजित शिक्षक ने, उनको सक्षमता परीक्षा देने की जरूरत नहीं है, वो अपने स्कूल में जहां पर हैं बने रह सकते हैं। परीक्षा पास करने वाले नियोजित शिक्षक को विशिष्ट शिक्षक कहे जाने की बात नियमावली में है। हालांकि नियोजित शिक्षक और संघों ने शिक्षा विभाग को विशिष्ट शिक्षक शब्द हटाने का सुझाव दिया था, लेकिन इसे हटाने पर अभी तक सहमति नहीं बन पाई है। देखते हैं ये चीज़ भी हो जाएगी। स्थानांतरण की प्रक्रिया और मर, और जो वरीयता के मापदंड होंगे वो यह होंगे कि स्थानीय निकायों के शिक्षक के रूप में प्रशिक्षित वेतनमान पाने की तिथि, दो शिक्षकों के प्रशिक्षण की तिथि एक होगी तो जन्म तिथि को माना जाएगा। अगर आपका बिल्कुल डेट क्लैश कर रही है तो फिर जन्म तिथि मानी जाएगी, यानी कि जिसकी जन्म तिथि ज़्यादा होगी उस टीचर को आपसे सीनियर माना जाएगा। दो शिक्षक इस मापदंड पर भी एक हुए तो अंग्रेजी वर्णमाला का आधार माना जाएगा। अगर मान लीजिए किसी की डेट ऑफ बर्थ भी सेम है तो फिर आपका अल्फ़ाबेटिकली आपका नाम जैसे आ रहा है उस हिसाब से किया जाएगा, यानी आ, अगर आपका नाम ए से शुरू हो रहा है तो फिर वरीयता में ए वाले को लिया जाएगा। मानदंडों में जो फिट नहीं उन पर जिला शिक्षा पदाधिकारी पदाधिकारी निर्णय लेंगे। तो जो कैसे भी मानदंडों पर फिट नहीं हो रहे हैं तो वहाँ पर फिर डीएम जो जिला पदाधिकारी होंगे, सॉरी डीएम नहीं, जो जिला शिक्षा पदाधिकारी होंगे वो इस चीज़ का फैसला लेंगे।
अब मूल वेतन माह कितना होगा प्रति माह आप सभी का, इसको भी देख लीजिए। आप कक्षा एक से पाँच में पच्चीस हज़ार, छः से आठ में अट्ठाईस हज़ार, कक्षा नौ से दस में इकतीस हज़ार और कक्षा ग्यारह बारह में बत्तीस हज़ार। ये आपका मूल वेतन है, ना कि पूरा। बाकी अन्य भत्ते जो राज्य सरकार के अनुसार होते हैं वो सभी आपके होंगे। यहाँ पर एक और आया हुआ है, ये देखिए आज सभी जगह नियोजित शिक्षकों के बारे में डिटेल आई हुई है और बीपीएससी के जो चेयरमैन हैं अतुल प्रसाद जी, उन्होंने भी ट्वीट करके बताया हुआ है नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की नियमावली तैयार। पूरा हेडिंग के साथ दिया कि आपकी नियमावली तैयार हो चुकी है। राज्य के करीब चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिलाने के लिए शिक्षा विभाग ने नियमावली तैयार कर ली है। इसका नामकरण बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 किया गया। आप ध्यान रखिएगा, जो आपका काम चल रहा है उसको जो नाम दिया गया है वो ये है बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023। इस नियमावली पर राज्य मंत्रिमंडल से जल्द स्वीकृति ली जाएगी। नियमावली में यही प्रावधान किया गया है कि राज्यकर्मी का दर्जा हासिल करने के लिए नियोजित शिक्षकों को शिक्षा विभाग के स्तर से आयोजित होने वाली सक्षमता परीक्षा जिलों सक्षमता परीक्षा पास करनी होगी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। इस परीक्षा को पास करने वाले नियोजित शिक्षकों को नए विद्यालय के आवंटन में तीन जिलों का विकल्प दिया जाएगा। यानी कि अब सभी जगह ये चीज़ क्लियर है कि आपको तीन विकल्प मिलेंगे। आपकी नियमावली तैयार हो चुकी है। हमने जितना भी इसको अच्छे से रीड करने के बाद विश्लेषण में जो सामने आया है वो यही है कि आपको तीन ऑप्शन तो एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए दिए जाएंगे और तीन ही ऑप्शन आपको आपके स्कूल आवंटन में दिए जाएंगे। तीसरी बात यह है कि आपकी नियमावली जो है वो बिल्कुल तैयार हो गई है। सिर्फ कैबिनेट की जो अब भी बैठक होगी उसमें उसकी बस उसको वहाँ से मान्यता मिलने की देर होगी और वो भी कार्य बहुत शीघ्र होगा और हम तुरंत आपको इस चीज़ को भी बताएंगे जैसे ही मंजूरी मिल जाएगी। अगला है कि जो विशिष्ट शिक्षक शब्द है उसका अभी विभाग ने उसके लिए कोई क्लैरिफिकेशन नहीं किया है, लेकिन आप सभी का इस चीज़ का सुझाव था कि इस चीज़ को भी हटा दिया जाए जब राज्यकर्मी का दर्जा दिया जा रहा है तो। तो ये चीज़ भी आगे धीरे धीरे हो जाएगी। और चौथा मेन पॉइंट ये था कि जिन्होंने नियोजित शिक्षकों ने बीपीएससी का एग्ज़ाम क्रैक किया है वो अगर उसी पोस्ट पर बने रहना चाहते हैं तो उन्हें सक्षमता परीक्षा नहीं देनी होगी। ये सभी मेन पॉइंट हैं और बहुत खुशी की बात है। आपकी प्रक्रिया बहुत तेज गति से आगे चल रही है और हम प्रे करेंगे ईश्वर से कि जल्दी ही आपका पूरा लेटर बनकर तैयार आ जाए जिसमें आप सीधे राज्यकर्मी का दर्जा देने वाला लेटर हो और हम उसे अच्छे से पढ़ के विश्लेषण करते हुए आपको इस खुशी को बांट रहे हो। बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.